class11 physics के मैथमेटिकल मेथड्स इस चैप्टर में आप सबका स्वागत। हम इस लेसन में फिजिक्स के लिए जो इम्पोर्टेंट मैथमेटिकल लेसन्स है उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम शुरू करेंगे vectors. इस सीरीज का ये हमारा पहला वीडियो है। तो इस वीडियो में हम कंसेप्ट ऑफ vectors और टाइप्स ऑफ vectors इन दो कंसेप्ट के बारे में डिटेल में समझने वाले हैं। तो अभी तक हमने हमारे चैनल ABCD Live को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिए और साथ में दिए हुए बेल आइकॉन को भी प्रेस कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं vectors. तो सबसे पहले हम देखेंगे vectors होता क्या है, ठीक है। तो देखिए vectors, vectors के साथ-साथ एक और कंसेप्ट आती है स्केलर्स। तो vectors और स्केलर्स ये दोनों हैं फिजिकल क्वांटिटीज को मेजर करने के लिए बनाए हुए टूल्स। तो फिर हमारे सामने कंसेप्ट आता है फिजिकल क्वांटिटीज। तो ये फिजिकल क्वांटिटीज क्या होती है? तो हम कह सकते हैं quantities, quantities which can be measured, तो उसे हम कहते हैं फिजिकल क्वांटिटीज। ऐसी क्वांटिटीज जिसे हम मेजर कर सकते हैं उसी को हम फिजिकल क्वांटिटीज कहते हैं। तो जिस तरह से हम एरिया मेजर कर सकते हैं, वॉल्यूम मेजर कर सकते हैं, डेंसिटी मेजर कर सकते हैं, उसी तरह हम वेलोसिटी को मेजर कर सकते हैं, स्पीड को मेजर कर सकते हैं, एटसेट्रा। ऐसी बहुत सारी फिजिकल क्वांटिटीज है जिन्हें हम मेजर कर सकते हैं। तो हम कहेंगे physical quantities are those which can be measured. तो फिजिकल क्वांटिटीज को दो कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है। उसमें सबसे पहली है स्केलर्स। तो स्केलर्स ये क्वांटिटी समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल लेंगे। अगर समझो एक वेट हमारे पास दिया है इस तरह से, अगर समझो वो वेट है वो हमें दिया गया है।
और हमसे कहा गया कि यह वेट का जो मास है वो है वन के जी। तो हम यहाँ मास के बारे में बात करने वाले हैं। तो मास क्या होता है? हमने हमारी पिछली क्लासेस में यह बखूबी पढ़ा है। Mass means amount of matter. किसी भी सब्सटेंस में कितना मैटर है उसे हम उस सब्सटेंस का मास कहते हैं। लेकिन जब हम मास मेजर करने जाते हैं तब हम सिर्फ उसका मास ही देखते हैं। मतलब हम कहते हैं यह वन के जी मास है। हम ये नहीं कहते कि वन के जी मास ऊपर की तरफ है या वन के जी मास नीचे की तरफ है। तो हम जब वन के जी यह मास मेजर करते हैं तब हम क्या मेजर करते हैं? तब हम मेजर करते हैं उसका मैग्नीट्यूड। तो वन के जी यह उसका एक मैग्नीट्यूड है। जब हम मैग्नीट्यूड के थ्रू ही किसी क्वांटिटीज को मेजर कर पाते हैं तो हम ऐसी क्वांटिटीज को स्केलर क्वांटिटीज कहते हैं। Means scalar quantities need only magnitude. तो फिजिक्स में हम डिस्टेंस के बारे में बात करते हैं। तो डिस्टेंस क्या होता है? समझो एक पार्टिकल है ए और उसे बी इस पोजीशन पे जाना है। अब पॉइंट ए पे एक पार्टिकल है, वह बी की तरफ जाने वाला है। समझो वह ए से बी की तरफ इस तरह गया या ए से बी की तरफ समझो वो पार्टिकल इस तरह गया। तो ये क्या है? ये सब ए टू बी जाने वाले, ध्यान में रखिए, ए टू बी जाने वाले एक्चुअल पाथ है। So actual path covered by a body is called distance. लेकिन जब हम यह डिस्टेंस इसने कितना कवर किया है यह बताते हैं तो वह किसी भी डायरेक्शन में जा सकती है। तो हमें यहाँ पता होता है कि डिस्टेंस में डायरेक्शन की कोई जरूरत नहीं होती है। सो डिस्टेंस में हम सिर्फ एक्चुअल पाथ क्या करते हैं, मैग्नीट्यूड से बताते हैं।
मतलब हम कहेंगे कि पॉइंट ए से पॉइंट बी यह पार्टिकल 10 किलोमीटर गया है, लेकिन किस डायरेक्शन में गया है यह हम नहीं बताते हैं। तो डिस्टेंस क्या हो गई? स्केलर क्वांटिटी हो गई। तो quantities which can be measured using only magnitude is called scalar quantity. तो हम देखेंगे इसके ऑपोजिट दूसरी एक क्वांटिटी का एक टाइप होता है, उसे हम कहते हैं वेक्टर क्वांटिटी। अब हम देखेंगे वेक्टर क्वांटिटीज क्या होती है। तो देखिए, अब समझिए यह कोई बॉडी है, दिस इज अ बॉडी, कोई भी सब्सटेंस है और उस पे हम फोर्स लगा रहे हैं और यह फोर्स की जो डायरेक्शन है वो है ऐसी। यह फोर्स F1 ऐसा कोई फोर्स हमने लगाया है और उसकी वजह से यह बॉडी डिस्प्लेस्ड हो गई, means body has changed its position. और थोड़ी देर के बाद ये बॉडी यहां आके पहुंच गई और हमने कहा इसका जो डिस्प्लेसमेंट है, डिस्प्लेसमेंट है, मान ले कि इसका डिस्प्लेसमेंट है 10 मीटर और उसका डायरेक्शन है ईस्ट। तो यहां क्या होता है, बॉडी का डिस्प्लेसमेंट 10 मीटर ईस्ट हुआ है। तो जब हम ऐसे कुछ कहते हैं तो हम दो चीजों के बारे में बात करते हैं। 10 मीटर बताता है मैग्नीट्यूड, मींस इस बॉडी ने कितना डिस्टेंस कवर किया है 10 मीटर, तो वो हो गया उस बॉडी का मैग्नीट्यूड। लेकिन हम यहां मैग्नीट्यूड के साथ-साथ उसके डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन भी बता रहे हैं। तो अगर किसी क्वांटिटी को हम उसके मैग्नीट्यूड के साथ-साथ उसके डायरेक्शन के मदद से क्या करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं, तो उसे हम वेक्टर क्वांटिटी कहते हैं। तो आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि vectors are the physical quantities which need magnitude and direction both. देखिए, ऐसी फिजिकल क्वांटिटीज जो उसके मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन से एक्सप्रेस होती हो उसे हम वेक्टर क्वांटिटीज कहते हैं। तो इसके हम एग्जाम्पल भी ले सकते हैं। मान ले जो हमने ऊपर एग्जाम्पल लिया था डिस्प्लेसमेंट, तो डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? Change in position with respect to origin. उसके लिए हम पोजीशन वेक्टर को भी डिफाइन करते हैं। इस वीडियो सीरीज में हम आगे उसके बारे में भी पढ़ेंगे। तो डिस्प्लेसमेंट है, वेलोसिटी है, देखिए एक्सेलरेशन है, ठीक है, उसके साथ मोमेंटम है, मोमेंटम है, फोर्स है, इंपल्स है, एटसेट्रा। ये सब वेक्टर क्वांटिटीज है। तो वेक्टर क्वांटिटी हम उसे कहते हैं जो उसके मैग्नीट्यूड के साथ-साथ डायरेक्शन से भी एक्सप्रेस होती है, उसके डायरेक्शन से भी एक्सप्रेस्ड होती है। लेकिन यह पूरी तरह सच नहीं है। हम कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं। समझिए करंट, इसके बारे में हम इलेक्ट्रिसिटी लेसन में और डिटेल पढ़ने वाले हैं। लेकिन करंट हमें पता है, करंट हम एम्पियर में मेजर करते हैं। इसका मतलब हम उसका मैग्नीट्यूड बताते हैं, ठीक। और फिर कहते हैं कि करंट पॉजिटिव से निगेटिव गया है, देखिए ये भी हम कहते हैं, मतलब हम उसका डायरेक्शन भी बता रहे हैं। लेकिन मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होते हुए भी करंट वेक्टर क्वांटिटी नहीं है। अरे वाह, ऐसा क्यों हो गया? तो हमें सिर्फ दो बातों के बारे में ही पता है। वेक्टर क्वांटिटीज मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन होने से ही डिफाइन होती है। ये दो कंडीशन हमने आज तक पढ़ी है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। हम वेक्टर क्वांटिटीज के लिए और एक कंडीशन के बारे में पढ़ेंगे और वह कंडीशन होती है अगर कोई क्वांटिटी वेक्टर अलजेब्रा के लॉज फॉलो करती है, तभी हम उसे वेक्टर कहेंगे। करंट मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों से भी एक्सप्रेस होता है, लेकिन वो वेक्टर अलजेब्रा के लॉज को फॉलो नहीं करता है, इसलिए करंट वेक्टर क्वांटिटी नहीं है। यह बात ध्यान में रखना है, ठीक है। उसके बाद हम देखेंगे वेक्टर का representation. Okay, representation of vector. Suppose एक पार्टिकल है ए और उस पार्टिकल पे हम इस डायरेक्शन में, चलिए मैं डायरेक्शन अलग तरह से डिफाइन करता हूं। समझो हम इस डायरेक्शन में उस पे फोर्स लगा रहे हैं और समझो ये फोर्स है तीन न्यूटन। तो हम ये कह सकते हैं यहाँ जो फोर्स है वो एक वेक्टर क्वांटिटी है, क्योंकि मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी डिफाइन है, तो हम इसे कहेंगे वेक्टर एफ। तो इस तरह से वेक्टर में हम क्या करते हैं, उस लेटर के ऊपर एक एरो साइन देते हैं, उस पे हम एरो साइन देते हैं। तो कोई भी वेक्टर एक एरो साइन से दिखाया जाता है इस तरह से। तो एरो का ये जो बैकवर्ड पॉइंट आपको दिखाई देता है, ये पार्ट, इसे हम कहते हैं टेल ऑफ द वेक्टर। इसे हम क्या कहेंगे, टेल ऑफ द वेक्टर। और ये जो एरो दिखता है उसे हम कहेंगे head of the vector. Okay, तो वेक्टर का रिप्रेजेंटेशन इस तरह से किया जाता है। अब हम देखेंगे वेक्टर का मैग्नीट्यूड। मैग्नीट्यूड अब हम कहते हैं force applied is three newton. तो हम कहेंगे फोर्स का डायरेक्शन है तो ये एक वेक्टर है, वेक्टर एफ। और अगर हम इसे तो मॉड में लिखते हैं इस साइन से, तो इसे हम कहते हैं मैग्नीट्यूड of vector F. तो ये हमें क्या बताता है कि ये फोर्स तीन न्यूटन इतना हमने अप्लाई किया है। तो magnitude of vector is denoted by writing the vector in modulus sign. Mod क्या होता है? मॉड हमेशा उसकी न्यूमेरिकल वैल्यू बताता है, जो यहाँ तीन न्यूटन बताई गई है। ठीक है, तो यह है मॉड। हम इसे सिर्फ एफ इस तरह से भी लिख के डिनोट कर सकते हैं। अगर हम लेटर के ऊपर एरो साइन ना दे तो वो भी उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड होता है। तो ये हो गया रिप्रेजेंटेशन ऑफ वेक्टर। अब हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ वेक्टर। ठीक है, टाइप्स ऑफ वेक्टर। तो उसमें सबसे पहले आता है इक्वल vectors. गौर कीजिएगा, इक्वल vectors. तो इक्वल vectors किसे कहते हैं? ऐसे vectors जिन vectors का magnitude and direction both are same. ये सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन है। अगर कोई दो vectors मैग्नीट्यूड में और डायरेक्शन में सेम है तो हम उन्हें इक्वल वेक्टर कहते हैं। देखिए, अगर हम यहाँ एक वेक्टर लेते हैं, समझो यह है वेक्टर ए, ठीक है, तो हमने इसे एरो साइन से दिखाया है, तो यह है वेक्टर ए। अगर हम दूसरा वेक्टर बनाएं, देखिए अगर हम दूसरा वेक्टर बनाएं वेक्टर बी, जो एग्जैक्टली कैसा है, वेक्टर ए के ही जैसा है। तो चलिए हम उसका कलर चेंज कर देते हैं। यह है वेक्टर बी, यह है वेक्टर बी। तो अगर हम देखें तो ये दोनों vector A and B both have same magnitude and same direction. तो हम कहेंगे vector A and vector B are equal vectors.
ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट टाइप है वेक्टर का। इसकी मदद से हम एडिशन थ्योरम भी प्रूव करते हैं। उसके बाद होता है इक्वल वेक्टर के बाद होता है पैरेलल वेक्टर। पैरेलल वेक्टर क्या होता है? ऐसे वेक्टर्स जिनका मैग्नीट्यूड सेम है लेकिन डायरेक्शन, माफ कीजिए, जिनका मैग्नीट्यूड डिफरेंट है, magnitude is different but direction is same, तो उन्हें हम कहेंगे पैरेलल वेक्टर्स। मान ले अगर यह है वेक्टर ए इस तरह से और है दूसरा वेक्टर बी ऐसे, तो हमें देखते ही पता चलता है कि इनका मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड डिफरेंट है, लेकिन डायरेक्शन तो सेम है। क्या सेम है? डायरेक्शन is same. तो हम इन्हें कहेंगे वेक्टर ए और vector B both are parallel vectors. ध्यान में रखिए, अगर कोई वेक्टर हम इस तरह से निकालते हैं, ये है वेक्टर ए और उसी के डायरेक्शन में हम इस तरह से अगर निकालते हैं वेक्टर बी, तो हमें तो ये एक लाइन पे दिखाई दे रहे हैं, फिर भी इनका मैग्नीट्यूड डिफरेंट है, डायरेक्शन सेम है, तो इन्हें हम पैरेलल वेक्टर्स कहेंगे। ठीक है, पैरेलल वेक्टर्स में जो एंगल होता है वो जीरो डिग्री होता है। यह आपको बात पक्की ध्यान में रखनी है। तो ये हो गया पैरेलल वेक्टर। उसके बाद हम बात करेंगे अगले टाइप, जिसे हम कहेंगे anti parallel vector. Anti parallel vector क्या होता है? जिसमें डायरेक्शन ऑपोजिट होती है, वेक्टर्स की डायरेक्शन ऑपोजिट होती है। या अगर मान ले ये वेक्टर इस डायरेक्शन में ए जा रहा है और दूसरा वेक्टर बी इस डायरेक्शन में जा रहा है, मैग्नीट्यूड कम ज्यादा हो सकता है, तो इन्हें हम कहेंगे anti parallel vector. Anti parallel vectors में एंगल होता है 180 डिग्री।
फिर हम बात करेंगे जीरो वेक्टर। अब जीरो वेक्टर क्या होता है? ये कोई अजब बात है? जी नहीं। ऐसा वेक्टर जिसका डायरेक्शन आर्बिट्ररी है, मतलब इसका डायरेक्शन कुछ भी हो सकता है, उसे हम आर्बिट्ररी कहते हैं। और इसका जो मैग्नीट्यूड है वह जीरो होता है। तो जीरो मैग्नीट्यूड और आर्बिट्ररी डायरेक्शन वाले vectors को हम जीरो vectors कहते हैं। उसके बाद हम पढ़ेंगे पोजीशन वेक्टर। तो पोजीशन वेक्टर क्या होते हैं ये भी हम देखेंगे। मान ले ये हमारा टू डी प्लेन है और किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे एक बॉडी ए खड़ी है या हमने रखी है, लेकिन हमें उस पार्टिकल पे बॉडी ए का एग्जैक्ट लोकेशन पता करना है, उसका पोजीशन पता करना है, उसका एड्रेस पता करना है। तो हम क्या करेंगे, वह बॉडी का लोकेशन हम देखेंगे ओरिजिन से, जो हमने इमेजिनरी प्लेन बनाया है उसके ओरिजिन से, मान ले ये है ओरिजिन ओ, उससे हम उसका लोकेशन पता करेंगे। अगर हम ओरिजिन से उस पार्टिकल की तरफ जाने वाला वेक्टर निकालते हैं, समझो वो है वेक्टर आर, आर वेक्टर, तो हम कहेंगे vector R is position vector. Position vector kinematics में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आगे हम काइनेमेटिक्स पढ़ते समय पोजीशन वेक्टर से डिस्प्लेसमेंट का फॉर्मूला डिराइव करेंगे। अभी तो हम सिर्फ टाइप के संबंध में ही इसे ध्यान में रखें। तो इसे हम ऐसे भी कह सकते हैं vector O A is position vector. उसके बाद आता है पोजीशन वेक्टर तो हो गया, अब हम बात करते हैं unit vector. Unit vector, unit का मतलब होता है वन, यानी एक। अगर मान ले ये एक वेक्टर है वेक्टर एफ और इसका मैग्नीट्यूड है टेन न्यूटन। अगर हम इस वेक्टर के टेन इक्वल पार्ट करें, टेन इक्वल पार्ट्स करें, तो हमें पता चलता है कि हर एक पार्ट का जो मैग्नीट्यूड है, each part will have magnitude as one. तो वन क्या है? एक प्योर नंबर है।
तो हम मैग्नीट्यूड जिसका वन होता है, ऐसे वेक्टर्स को यूनिट वेक्टर कहते हैं। यूनिट वेक्टर एक प्योर नंबर होता है, डायमेंशन लेस होता है, उसे कोई डायमेंशन नहीं होता है। हमने डायमेंशनल एनालिसिस पढ़ा है, तो यूनिट वेक्टर को डायमेंशन नहीं होता है, वो एक प्योर नंबर होता है, उसका वैल्यू वन होता है। और वो हम किस तरह से निकालेंगे? अगर समझो किसी भी वेक्टर f को उसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दिया जाए तो हमें हमेशा वैल्यू मिलेगी वन। टेन को टेन से डिवाइड किया जाए तो वन मिलेगा, तो वो होता है यूनिट वेक्टर, जिसे हम स्मॉल you से दिखाएँगे और उसके ऊपर एक साइन दिया जाता है कैरेट साइन, जिसे हम कहते हैं कैरेट साइन, और उसे पढ़ते हैं यू कैप, यू कैप. तो हमने यूनिट वेक्टर के बारे में एक छोटा सा फॉर्मूला यहाँ बना लिया है। तो यूनिट वेक्टर का काम सिर्फ वेक्टर का डायरेक्शन बताना है, उसका वैल्यू हमेशा वन होता है। और वो हम किस तरह से मिलाते हैं? जब किसी वेक्टर को उसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड किया जाता है तो हमें यूनिट वेक्टर मिलता है। तो हम इस तरह से कह सकते हैं इस फॉर्मूला के बेस से, vector F is nothing but product of unit vector by F, which is the magnitude of vector F. तो इस वीडियो में हम यहीं पे रुकेंगे। अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे कोप्लानर vectors क्या होते हैं और यूनिट वेक्टर और इक्वल vectors की मदद से हम आगे ट्रायंगल लॉ ऑफ एडिशन, फिर पैरेललोग्राम लॉ ऑफ एडिशन, ये भी अगले वीडियो में पढ़ेंगे। तब तक के लिए इस वीडियो का आनंद लें। Thank you.